आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत के जेम्स बॉन्ड की। कल मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था कि untold story of ajit doval. आप हैरान हो जाएंगे सुन के कि ये क्या है। देखिए, ये जो इंसान है ये कोई आम इंसान नहीं है। ajit doval से एक बार पूछा गया था कि क्या आपको पता है, जब इन्होंने ऑपरेशन ब्लैक थंडर को अंजाम दिया था तो इनसे पूछा गया कि आपको पता है कि कितना खतरा होता है इन सब में। ajit doval ने जवाब दिया, देखिए ऐसा है कि जब आप काम कर रहे होते हैं तब आपको नहीं पता। ड्रिंक करते हुए जब आप सोचते हैं कि कितना ज्यादा इसमें खतरा इन्वॉल्व था, क्या हो सकता था, तब वाकई में टेंशन होती है। लेकिन हाँ, काम के समय सिर्फ और सिर्फ काम पे ही ध्यान रहता है। तो हम बात करेंगे untold story of ajit doval, जो हमारे NASHNAL SECURITY ADVISOR है। मजा आ जाएगी यार, आखिरी तक बने रहना। चैनल नहीं सब्सक्राइब कर रहे हो, प्रॉब्लम ये है, इतना बेहतरीन कंटेंट मुश्किल से एक सेकंड लगता है, एक सेकंड। सब्सक्राइब बटन पे दबाना और बेल आइकन, इतना बेहतरीन कंटेंट आने वाला, आप हमसे भी जुड़ सकते हो। मैंने आपको बताया था इस परिवार को आगे बढ़ाओ, आप सब परिवार का हिस्सा हो, और इस परिवार से कैसे जुड़ना है मैं आपको एक अप्रैल को बताऊंगा। अप्रैल को मैं बहुत सारी चीजें बताने वाला हूं, मर्चेंडाइज भी लॉन्च कर रहे हैं, वो सब कैसे मिलेगी, एक एक चीज आपको एक अप्रैल को बताऊंगा। लेकिन उससे, उसके लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना जरूरी है, कर दो, हम लोग बहुत मोटिवेट हो जाते हैं। और मेरे इंस्टा पे भी मुझे फॉलो करो, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है। देखो, अ, दाऊद इब्राहिम की स्टोरी तो आपको पता ही है, ये मैंने वो स्टोरी इसमें नहीं डाली है क्योंकि दाऊद इब्राहिम की स्टोरी मैंने ऑलरेडी कवर की हुई थी। तो दाऊद इब्राहिम की स्टोरी जो है उसमें यह था कि किस तरीके से ajit doval ने लगभग दाऊद इब्राहिम को दो हज़ार पांच में पकड़ ही लिया था। छोटा राजन के दो शार्प शूटर को डिप्लॉय किया और लगभग पकड़ लिया गया था दाऊद इब्राहिम। वो उस, उस lecture का जो लिंक है मैं कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। लेकिन तभी मुंबई पुलिस आ जाती है और मुंबई पुलिस को ajit doval समझाने की कोशिश करते हैं। ध्यान दीजिएगा, ajit doval एक इंटेलिजेंस ऑफिसर रहे हैं। उनके छियालीस साल के करियर में मुश्किल से सात साल उन्होंने पुलिस की वर्दी पहनी होगी, क्योंकि बाकी समय वो इंटेलिजेंस ऑपरेशंस करते थे, तो वर्दी नहीं पहनते थे, बल्कि एक जासूस की तरीके से काम तमाम करके आ जाते थे। भारत में सबसे इंपॉर्टेंट स्पाई सिस्टम होता है। आज भी भारत के जासूस पूरी दुनिया भर में घूम रहे हैं और ये एक बहुत ही थैंकलेस जॉब होती है, क्योंकि अगर ये पकड़े गए, ये बोल भी नहीं सकते कि हम भारत के हैं, वहीं खत्म। रविंदर कौशिक की मैंने बायोग्राफी रिव्यू की, उसमें मैंने बताया था। तो ये बहुत थैंकलेस जॉब होती है। और ajit doval जो कहते हैं वो करते हैं। शानदार करियर रहा है दोस्तों। तो ajit doval, वो मैंने स्टोरी बताई थी कि तब मुंबई पुलिस आ गई और पूरा काम खराब हो गया। ajit doval ने कभी अपने मुंह से नहीं बोला है, खुद से कभी नहीं बोला कि मैंने ऑपरेशन किया, क्योंकि बोल ही नहीं सकते कि वो एक इंटेलिजेंस ऑफिसर है। ये पेपर में कुछ नहीं होता है, पेपर वर्क इसमें कुछ नहीं होता है। तो पहले ajit doval, इनके बारे में हम जान लेते हैं, है ना।
ajit doval का जन्म जो है वो 20 जनवरी 1945, अभी 76 साल के हैं ये, पौड़ी गढ़वाल में हुआ था। और उसके बाद इनके जो पिताजी थे जी एन डोभाल, वो भी इंडियन आर्मी में ऑफिसर थे। शुरुआती पढ़ाई इनकी अजमेर मिलिट्री स्कूल से हुई है, क्योंकि पिताजी आर्मी में थे, ट्रांसफर होता रहता था। बाद में 1967 आते आते इन्होंने मास्टर डिग्री ली इकोनॉमिक्स से, आगरा यूनिवर्सिटी से। और उसके बाद इन्होंने इंडियन पुलिस सर्विस 1968 में ये एग्जाम निकाला। केरल में गई है, केरल में ASP of Kottayam district, Kerala में दोस्तों थैलासेरी रायोट्स हुए थे और उसमें इनका काम बहुत बढ़िया माना जाता है। ये 1972 से लेकर बहुत ही कम समय के लिए थे, 6 महीने के लिए, 2 जनवरी 1972 से लेकर 9 जून 1972 तक। लेकिन रायट्स को, दंगों को कंट्रोल करने में इनका बहुत बड़ा हाथ माना जाता है। तो ऐसे थे। उसके बाद फिर ये इंटेलिजेंस सर्विस में आ गए और एक बार ये इंटेलिजेंस करियर में घुस गए <laughs> फिर तो there was no looking back. Sikkim का जो भारत से मर्जर हुआ था ना, उसमें ajit doval का बहुत बड़ा हाथ है। आपको बता दूं कि ajit doval जहां पे भी प्रॉब्लम होती थी ajit doval को बुलाओ, ajit doval को बुलाओ, आप इतना समझिए, जहां पे भी प्रॉब्लम होती थी, ठीक है। तो ajit doval north east states में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी। पहले हम नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स की बात करते हैं। सिक्किम के मर्जर में ajit doval का बहुत बड़ा रोल है। ajit doval की सबसे बड़ी खासियत यह थी कि मिलिटेंट से आसानी से बात करते हैं। इनके जो सहपाठी हैं वो बताते हैं कि मिलिटेंट से इनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती, ये आराम से जाते हैं और उनसे घुल मिल जाते हैं और उनको मैनिपुलेट कर देते हैं, आपस में ही उनको लड़वा देते हैं। मणिपुर की स्टोरी तो बहुत फेमस है। ajit doval ने वॉलंटियर किया था मणिपुर जाने के लिए। देखिए मणिपुर के बारे में बात करें, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में इंसर्जेंसी तो रही है, धीमे धीमे करके हमने एक एक स्टेट को, मतलब एक एक पार्ट, एक एक रीजन को भारत का स्टेट बनाया है। तो मणिपुर में क्या, मणिपुर की बात करें तो मणिपुर 1891 में जो किंगडम ऑफ मणिपुर था ब्रिटेन ने कॉन्कर कर लिया और 21 अक्टूबर 1949 मणिपुर पार्ट ऑफ इंडिया हो गया। सेपरेट स्टेट, स्टेटहुड इसको 1972 में मिला, लेकिन जैसे ही इसको स्टेटहुड मिला, पहले से विद्रोह चल रहे थे, विद्रोह हो गई है। यहां पे बहुत ही बड़े पैमाने पे विद्रोह हुए। लाल डेंगा ने मुसीबत कर दी थी यहां पे जो नेता थे। तो अब हम ये देखते हैं कि जो मणिपुर में बहुत सारे इंसर्जेंट ग्रुप्स थे, केएलए था, केएनएफ था, केआरए था, जेडआरए, केएनए, यूकेएलएफ, इतने सारे इंसर्जेंट ग्रुप्स थे कि क्या बताएं। तब ajit doval बोले कि मैं जाऊंगा, रुको। और उसके बाद नेशनल लिबरेशन वॉर भी चला था, आपको बता दूं नेशनल लिबरेशन वॉर भी मणिपुर की हालत थोड़ी खराब हो गई थी, ठीक है। और मणिपुर चाह रहे थे, ये मणिपुरी जो थे, जो यहां के इंसर्जेंट ग्रुप था, वो चाहता था इस पूरे एरिया को अलग कर दिया जाए। तो नेशनल लिबरेशन वॉर भी लड़ा गया था, बट वो बहुत ही कम समय के लिए था। तो यहां पे हम ये देखते हैं कि ajit doval गए, ajit doval एक जासूस बन के गए और ajit doval ने फिर यहां पे ऐसा मैनिपुलेट किया जो यहां के इंसर्जेंट थे कि भारत इंसर्जेंसी धीमे धीमे खत्म हो गई। ajit doval रहे। टाइम पीरियड दोस्तों वैसे बताया जाता है कि 1972 में ही चले गए थे ajit doval मणिपुर, लेकिन देखिए कुछ भी पब्लिक नहीं है। ये जितनी भी स्टोरीज हैं ajit doval ने खुद ना इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है। जिस दिन उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिख दी उस दिन वो बेस्ट सेलर हो जाएगी। ना इन्होंने कभी अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है, ना ही बहुत ज्यादा ये बताते हैं, बहुत कम बताते हैं ये, लेकिन जो पता चला है लोगों के माध्यम से, जो इनके सहपाठी बताते हैं वो है कि मणिपुर में, मणिपुर की इंसर्जेंसी को कंट्रोल करने में इनका बहुत बड़ा हाथ है। सबसे बड़ा कश्मीर और पाकिस्तान 1980s में, देखो कश्मीर, कश्मीर और पाकिस्तान कैसा था आप देखो ध्यान से कि ajit doval जो थे वो, अ, पाकिस्तान भी रहे थे सात साल, छह सात साल तक वो पाकिस्तान में रहे थे एक जासूस बन के। बहुत गजब की स्टोरी शेयर करते हैं। जब जिया उल हक आए पाकिस्तान में 1979 में, जब जिया उल हक का टेन्योर शुरू हुआ, डिक्टेटरशिप शुरू हुई, तो जिया उल हक का सीधा एक कहना था कि भारत को काट दो, operation bleed India, operation bleed India with thousand cut, जहां पे भी इंसर्जेंसी है वहां पे जाओ। कश्मीर में उस समय भयानक इंसर्जेंसी चल रही थी, शिमला एग्रीमेंट हो चुका था। कश्मीरियों के पास यहां पे जो इंसर्जेंट थे, कश्मीर में जो आतंकी थे, उनको पता था कि अब कश्मीर हमारे हाथ से गया, अब कोई प्लेबिसाइट होने वाला है नहीं, तो इंसर्जेंसी शुरू हो गई। बहुत सारे ग्रुप्स जो थे वो अलग हो गए। पाकिस्तान को ये अपॉर्चुनिटी मिली। पाकिस्तान का सीधा बोलना था कि कश्मीर में दंगे फैला दो, कश्मीर में दंगे फैला दो और उसके बाद हम यहां से अपने लोगों को भेजेंगे और फिर कश्मीर को आजाद कर लेंगे। सिंपल सा कंसेप्ट, सिंपल सी तरकीब। तो कश्मीर में यह शुरू हो गया था 1980s में। तो कश्मीर की बहुत बुरी हालत थी, आपको पता ही है। मैं कश्मीर और पाकिस्तान साथ-साथ लेके चल रहा हूं, ठीक है। तो यहां पे जब इलेक्शन हुए 1987 के कश्मीर में, तो उसके बाद और ज्यादा हालत खराब हो गई। इलेक्शंस में कांग्रेस जीत गए, कांग्रेस के ऊपर धांधली के आरोप लगे और उसके बाद फिर कश्मीर में इंसर्जेंसी शुरू हो गई। वो एक काला चैप्टर, एक डार्क पीरियड है जब कश्मीरी पंडित्स को मार मार के भगाया गया और एक तरीके से कश्मीर पे कब्जा हो गया था। होम मिनिस्टर मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी तक को अगवा कर लिया था। उस समय आए ajit doval, मैं संभालता हूं ना, रुको। कश्मीर में गए, ठीक है। यहां पे कश्मीर में और पाकिस्तान में भी सात साल रहे हैं। कश्मीर में दोस्तों ऐसा जबरदस्त कंफ्यूजन क्रिएट किया, ऐसा जबरदस्त कंफ्यूजन क्रिएट किया कि जो मिलिटेंट्स थे, जो आतंकी थे, वो एक दूसरे के ऊपर शक करने लगे। कूका पारे जो एक मिलिटेंट था, हालांकि पहले एमएलए रहा था ये, ठीक है, फॉर्मर एमएलए कश्मीर का, मतलब बाद में एमएलए हो गया था ये, पहले ये मिलिटेंट ग्रुप चलाता था, उसको अपने साथ मिला लिया। ये एक तरीके से देखिए, आपको बता दूं कि, अ, यहां पे ajit doval को पता था, इंडियन फोर्सेस को पता था कि अगर हमको कश्मीर को जीतना है, कश्मीर को, कश्मीर के लोगों को वापस कॉन्फिडेंस में लेना है, तो यहां के जो मिलिटेंट्स हैं उनसे हमको हाथ मिलाना पड़ेगा। इसमें कूका पारे बहुत इंपॉर्टेंट था। इसने ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी शुरुआत में जो प्रो फ्रीडम मिलिटेंट को पहले फोकस करता था, लेकिन ajit doval ने कूका, मोहम्मद यूसुफ पारे बोलते थे इसको, कूका पारे बोला जाता था, अपने साथ मिला लिया। कूका पारे जो है अब यहां पे इंडियन फोर्सेस के लिए काम करने लगा और उसने ऐसा कंफ्यूजन क्रिएट किया कि वहां पे मिलिटेंट्स आपस में ही लड़ मर गए, आपस में ही वो एक दूसरे को शक की निगाह से देखने लगे। कूका पूरे की, कूका पारे की मौत हो गई 2003 में। 2003 में मारा गया तो एक बहुत बड़ा ब्लो था ये इंडियन फोर्सेस के लिए, क्योंकि आर्म्ड रिबेलियन इन कश्मीर जो था इंडियन फोर्सेस उससे लड़ रही थी और कूका पारे मदद कर रहा था। बाद में एमएलए भी बना, कश्मीर से ये एमएलए भी बना और जम्मू एंड कश्मीर अवामी लीग बनाई। उसका बहुत बड़ा रीजन यहां पे ajit doval. ajit doval ने ऐसा कंफ्यूजन मिलिटेंट्स के माइंड में क्रिएट किया कि एक दूसरे पे शक पैदा करने लगे। पाकिस्तान का प्लान धरा से धरा रह गया और 1996 में जो इलेक्शन हुए थे कश्मीर में वो ajit doval की वजह से हुए थे, क्योंकि दोस्तों कोई किसी के ऊपर भरोसा नहीं करता था यहां पे, और इंडियन फोर्सेस को बहुत जबरदस्त फायदा मिला। वेरियस इनपुट्स मिलते थे यहां पे, बहुत सारे जो मिलिटेंट्स थे वो डायरेक्ट इंडियन फोर्सेस के कॉन्टैक्ट में थे, वो उधर से इनपुट्स देते थे। इसी वजह से तो इलेक्शन हो पाए और शांति आ पाई कश्मीर में, वरना बहुत बुरी हालत होती। तो यह भी श्री ajit doval को जाता है। पाकिस्तान में तो पाकिस्तान की स्टोरी 6-7 सालों तक थे पाकिस्तान में एज अ स्पाई। आप सोच सकते हैं इन्होंने देश के लिए कितना किया है, क्या बात है, थैंकलेस जॉब। ये एक स्टोरी बताते हैं कि एक बार क्या हुआ कि मैं आ, मस्जिद से बाहर आ रहा था, मैं जासूस के, जासूस बन के पाकिस्तान में गया, तो सामने एक बूढ़े बाबा बैठे थे, वो मुझे लगातार देख रहे थे और मैं बाहर आ रहा था तो वो मेरे पास आए। उन्होंने बोला तुम कौन, हिंदू हो? ajit doval थोड़े डर गए। ajit doval ने बोला आ, नहीं मैं हिंदू नहीं हूं। और बाबा वो पाकिस्तानी थे, ठीक है, वो मुस्लिम थे। बाबा ने बोला, उनकी दाढ़ी थी, उन्होंने बोला नहीं तुम हिंदू हो। ajit doval ने बोला नहीं नहीं मैं हिंदू नहीं हूं। उन्होंने कहा तुम हो। तब ajit doval थोड़े से डर गए, बोला कि हाँ शायद मैं हूं। तो वो उनको अपने घर ले गए, ठीक है, जो बाबा थे ajit doval को अपने घर ले गए। तो ajit doval उनके साथ गए। तो ajit doval को लगा मेरा खेल खत्म, मेरा, क्योंकि एक बार आप पकड़े गए पाकिस्तान में जासूस अगर पकड़ा जाता है ना, पाकिस्तान तो ऐसा है कि वो जो जासूस नहीं होता उसको भी जासूस बना देता है, ऐसा है वहां पे। कुलभूषण जाधव के साथ क्या हो रहा है, अभी भी वो भारत वापस नहीं आए हैं। तो, तो जो जासूस भी नहीं होता उनको, तो ये तो जासूस थे, क्या टॉर्चर होता आप समझ ही सकते हो, भयानक। तो ajit doval बोले कि मेरा खेल खत्म, लेकिन इनके साथ गए, उनको अपने घर पे ले गए। ajit doval को, ये जो बाबा है वो उनके घर पे ले गए, और जब ajit doval इनके घर पहुंचे तो इनकी आंखें खुली की खुली रह गई। खुद भी हिंदू था बाबा भी, तो वहां पे उसके उनके घरों में, उनके घर जब गए तो भगवान की तस्वीरें थी। तो ajit doval को उन्होंने बोला कि देखो बेटा ऐसा है कि तुम ऐसे मत घूमो, ऐसे घूमोगे ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि तुम्हारे कान जो है ना वो पियर्स है। तो ajit doval ने बताया कि ये तो बचपन से मेरे पियर्स किए गए हैं, जहां पे मैं पैदा हुआ था वहां पे ये होता है, रिवाज है। तो उन्होंने कहा कि इसकी प्लास्टिक सर्जरी करवा लो वरना कोई पकड़ सकता है तो प्रॉब्लम हो जाएगी। ऐसा था, क्या बात है। तो पाकिस्तान में भी रहे, बहुत सारे इनपुट्स दिए भारत सरकार को, बहुत सारे इनपुट्स दिए, और पाकिस्तान में एक पूरा स्पाई नेटवर्क बना के लौटे थे, ये एक पूरा स्पाई नेटवर्क बना के लौटे थे। देखिए आपने वो आ, किताब पढ़ी है एस दुलत की, एस दुलत भी बहुत कुछ बताते हैं इनके बारे में। The spy chronicles, the spy chronicles दोस्तों भारत की जितनी भी स्पाई वाली वेब सीरीज बनती है ना, इसी किताब पे ही बेस्ड है, तो ये जरूर पढ़िएगा। ऑपरेशन ब्लैक थंडर में भी शायद सबसे इंपॉर्टेंट काम जो है यहां पे ajit doval का। आपको पता है कि ऑपरेशन ब्लू स्टार हो चुका था। ऑपरेशन ब्लू स्टार जो है बहुत प्रॉब्लम क्रिएट किया था, पंजाब में इंसर्जेंसी थी। ऑपरेशन ब्लू स्टार में गोल्डन टेम्पल को बहुत क्षति पहुंची थी। फिर होता है operation black thunder. Operation blue star के बाद भी पंजाब में इंसर्जेंसी कम नहीं हुई थी, भले ही भिंडरवाला मारा जा चुका था, लेकिन पंजाब में इंसर्जेंसी ज्यादा थी इनफैक्ट। तो यहां पे ऑपरेशन ब्लैक थंडर किया गया। दो, दो ऑपरेशन थे बेसिकली, एक ब्लैक थंडर वन, एक ब्लैक थंडर टू। अब ऑपरेशन ब्लैक थंडर में दोस्तों फिर से हम देखते हैं कि गोल्डन टेम्पल को यहां पे इंसर्जेंट्स जो थे वो आते थे और एक तरीके से मिलिटेंट एक्टिविटी शुरू हो चुकी थी। ये खबर जब भारत, भारत सरकार को लगी तो भारत सरकार ने, भारत के इंटेलिजेंस यूनिट ने बोला कि अरे तो बहुत जबरदस्त चीज हो जाएगी। उस सब पे ऑपरेशन जो थे वो जूलियो रिबेरो, जूलियो रिबेरो जो थे वो डीजीपी ऑफ पंजाब थे। जूलियो रिबेरो की बायोग्राफी मैंने कवर किया, बहुत ही शानदार पुलिस वाले, गजब, उनका जो टेन्योर था बहुत ही बेहतरीन। तो अब एक और ऑपरेशन की जरूरत थी, लेकिन ये ऑपरेशन हम ऐसे नहीं कर सकते थे। ऑपरेशन ब्लू स्टार जो है वो बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं था, भले ही इंडियन फोर्सेस जीती थी, लेकिन जिस तरीके से ऑपरेशन कंडक्ट किया था लोगों में अविश्वास पैदा हो गया था, सिखों में। तो ऑपरेशन ब्लैक थंडर को बहुत ही सलीके से कंडक्ट करना था, मिलिटेंट्स को हमको बाहर निकालना था और बहुत ही सलीके से हमको कंडक्ट करना था। क्या करें? ऑपरेशन ब्लैक थंडर वन तीस अप्रैल 1986 में कंडक्ट किया और ऑपरेशन ब्लैक थंडर टू 1988 में। उसके बाद पंजाब की स्थिति काफी ज्यादा सुधरी। तो इसमें ajit doval को बुलाया गया। ajit doval एक रिक्शे वाला बन के गए और मंदिर के अंदर चले गए और मिलिटेंट्स के साथ एक से दो हफ्ते तक रहे वो। वहां पे उन्होंने सिख मिलिटेंट्स से बात की, बाकायदा सिख मिलिटेंट से बात की। और दोस्तों इसका नतीजा यह रहा कि operation black thunder was very very successful. ज्यादा गोलियां चली ही नहीं, सिख मिलिटेंट्स हाथ ऊपर करके वापस आ गए, सरेंडर कर दिया। तो यह भी श्रेय इनको जाता है। पंजाब में इसके बाद कोई बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ ही नहीं, क्योंकि उसके बाद लोगों को भी समझ आने लगा कि मिलिटेंसी से कुछ होना नहीं, और अभी पंजाब एक बहुत ही पीसफुल स्टेट है, भारत की शान है। तो ऑपरेशन ब्लैक थंडर जो सेकंड वाला है वो 1988 में खत्म किया था, ठीक है। ऑपरेशन ब्लैक थंडर वन में जूलियो रिबेरो थे और ऑपरेशन ब्लैक थंडर टू में केपी सिंह थे, ठीक है। केपीएस गिल, कंवरपाल सिंह गिल, बहुत ही famous DGP of Punjab police रहे हैं, जिनका टेन्योर जो है कुछ लोग बोलते हैं बहुत अच्छा है और कुछ लोग बोलते हैं बहुत खराब है। उनकी भी बायोग्राफी मैंने की है। यहां पे 200 मिलिटेंट्स ने सरेंडर किया था, हालांकि 41 की जान गई थी, लेकिन 200 मिलिटेंट्स ने सरेंडर किया था। और सबसे अच्छी बात है, गोल्डन टेम्पल को 1% क्षति नहीं पहुंची थी, ऐसा था। फाइनल कांधार, कांधार में क्या था कि देखिए जब भारत की फ्लाइट आईसीजी 841, उस पर मेरा सेपरेट lecture, उसको हाईजैक किया और कांधार ले गए, तो तब भी ajit doval को बुलाया गया। ajit doval को बुलाया गया और ajit doval अपने साथ, मतलब ये कमांडो ऑपरेशन भी हो सकता था उस समय, ये प्लान किया था, 20 कमांडो हमारे रेडी थे। और ajit doval जो थे, जो लगातार नेगोशिएशन हो रहा था, ajit doval ना स्पेशलाइज्ड है मिलिटेंट्स और टेररिस्ट को हैंडल करने में, वो स्पेशलाइज्ड है, उनका एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा है। तो पता है कि किस तरीके से ऑपरेशंस, इस तरीके के खतरनाक ऑपरेशंस को अंजाम दिया जाता है। तो कांधार में जो नेगोशिएशंस हुए उसमें ajit doval शामिल थे, 20 कमांडोज रेडी थे। अगर भारत सरकार चाहती तो ये कॉपरेशन हो सकता था, लेकिन दिल्ली से हरी झंडी नहीं मिली, जिसकी वजह से कमांडो ऑपरेशन को रोक दिया, क्योंकि दोस्तों 170 लोगों की जान खतरे में थी, आप कुछ कर नहीं सकते। लेकिन ajit doval नेगोशिएशन में लगातार शामिल थे। हालांकि हमने तीन आतंकवादी मुश्ताक अहमद जरगर, अहमद उमर सईद, शेख मसूद अजहर को छोड़ दिया। मसूद अहमद अजहर वही है जिसने जैश ए मोहम्मद बनाया। बाद में इसी मसूद अजहर की इस ऑर्गेनाइजेशन ने पुलवामा अटैक अभी जो हुआ, ठीक है, उसकी जिम्मेदारी ली, साथ ही साथ जो इंडियन पार्लियामेंट अटैक हुआ था। तो, अ, हमको तीन टेररिस्टों को छोड़ना पड़ा, लेकिन 170 से ज्यादा जो 176 टोटल पैसेंजर्स थे वो वापस आ गए। तो ये इसीलिए हुआ, और अगर चाहते ajit doval तो कमांडो ऑपरेशन भी कर सकते थे, लेकिन दिल्ली से कोई हरी झंडी नहीं मिली।
तो ये कुछ UNTOLD स्टोरीज हैं ajit doval की जो कि शानदार हैं। और भी बहुत सारी स्टोरीज हैं। अगर ajit doval biography लिखते हैं तो मैं फर्स्ट वन होऊंगा जो रिव्यू करूंगा। मेरी तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो जरूर एक बायोग्राफी लिखें, ऑटोबायोग्राफी लिखें, बेस्ट सेलर होगी। वैसे आपको ajit doval के बारे में बता दूं, मैं इनके करियर के बारे में मैं हमने आपको ज्यादा नहीं बताया। ये डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो रहे हैं 2004 से लेकर 2005 तक, 31 जुलाई 2004 से लेकर 31 जनवरी 2005 तक ये डायरेक्टर ऑफ, uh, इंटेलिजेंस ब्यूरो रहे। और उसके बाद 2005 में इनका रिटायरमेंट हुआ। इन्होंने अपना 46 साल का करियर पूरा किया, जिसमें सिर्फ उन्होंने 7 साल तक ही पुलिस की वर्दी पहनी। फिफ्थ NATIONAL SECURITY ADVISOR रहे और अभी तक हैं। मोदी सरकार के राइट हैंड माने जाते हैं। जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई उसमें भी ajit doval का बहुत ही ज्यादा गजब इनपुट है। ajit doval, ऐसा बोला जाता है कि जो पीछे की पूरी प्लानिंग थी वो डोभाल सर की ही थी। तो 2014, 30 मई 2014 से ये NATIONAL SECURITY ADVISOR रहे हैं और बहुत सारे फिलैंथ्रोपिक काम भी करते रहते हैं, समाज के लिए भी काफी ज्यादा काम करते रहते हैं। ये आपको बता दूं, इनको कीर्ति चक्र मिला है, प्रेसिडेंट पुलिस मेडल मिला है, ऐसा है। तो I hope आपको मजा आई होगी ये स्टोरी सुनने में, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, इंस्टा पे मुझे फॉलो करो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.